त्योथर में दशेहरे पर हिंदू मुस्लिम भायचारे का अध्वुत नजारा कूटी सरीफ के मुस्लिम भायों ने भगवान शिराम की पूजा अर्चना कर किया सम्मार मध्यप्रिदेश के रीवा जिले के त्योथर शेहर में दशेहरे का पर्वब बड़े ही धूमधाम से मनाया गया इस उसर पर भगवान शिराम की शोभायात्रा भैरवनात रामलीला मंच से रावणा मैदान पहुँची शोभायात्रा के रास्ते में कुटी सरीव के मुसलिम भायों के परिवार द्वारा भगवान शिराम की पूजा अर्चना और आर्थी की गई इस दोरान जैश्री राम और कुटी सरीव के जैकारे से पूरा नगर गुँजुठा ये एक अनूठी परमपरा है जो तियोधर में कई वर्षों से चली आ रही है इस परमपरा के अनुसार जब भगवान शिराम की शोभायात्रा कुटी सरीव के पास से गुजरती है तो कुटी सरीफ के मुस्लिम भाईयों के परिवार द्वारा भगवान शीराम का स्वागत किया जाता है। वे भगवान शीराम की पूजा अर्चना और आरती करते हैं और उन्हें फूलों से सजाते हैं। इसके बाद ही भगवान शीराम का रत रावणा मैदान की ओर आगे बढ़ता है। कुटी सरीफ के मुसलिम भायों का कहना है कि वे भगवान शीराम को सभी धर्मों के भगवान के रूप में मानते हैं। वे कहते हैं कि भगवान श्री राम का सम्मान करना उनकी संस्कृति और सभ्यता का हिस्सा है राम लीला मंडली के अध्यक्ष राम चंद्र सिंग ने कहा कि त्योथर में हिंदो मुस्लिम भाईचारे की परमपरा एक अनमोल धरोहर है उन्होंने कहा कि ये परमपरा हमें ये सिखाती है कि सभी धर्मों के लोग एक साथ रह सकते हैं और शांती और भाईचारे से रह सकते हैं त्योथर में दशहरे के परवपर हिंदो मुस्लिम भाईचारे का अध्भुत नजारा देखने को मिलता है ये परंपरा हिंदो मुसलिम एकता का एक प्रतीक है और ये हमें ये सिखाती है कि सभी धर्मों के लोग एक साथ रह सकते हैं और शांती और भाईचारे से रह सकते हैं त्योथर शहर में हिंदू मुसलिम भाईचारे की परंपरा कई सालों से चली आ रही है। इस परंपरा को बनाये रखने में दोनों समुदायों के लोगों का महत्पूर्ण योगदान है। त्योथर शहर के मुसलिम भाईचारे की पूजा अर्चना में हिस्सा लिया है और उन रह सकते हैं ये परंपरा हमें ये सिखाती है कि धर्म हमें विभाजित नहीं कर सकता बलकि एक जुट कर सकता है